हाफ कट डिजाइन है, मुझे तो अच्छा नहीं लगा यार दोस्तों। Thar 5 door है वो बहुत हद तक अब एकदम प्रोडक्शन रेडी है। स्कॉर्पियो एन वाला वो वाला इंजन मिलेगा जो सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट भी कह सकते हैं। कैमरा बेस रेडार आपको यहाँ पे ऑफर किया जा सकता है। हेलो दोस्तों, welcome to AutoTube India. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं mahindra thar 5 door के बारे में। जी हाँ, बहुत लोगों को बेसब्री से इंतजार है और कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो अब thar 5 door के बारे में एकदम क्लियर हो गए हैं, तो एक एक करके वो शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर पे बात करेंगे इसके लॉन्च की, क्योंकि ऐसी कयास लगाई जा रही थी और थोड़ा बहुत जो इशारा मिला था महिंद्रा की तरफ से वो ये था कि पंद्रह अगस्त को यानी इंडिपेंडेंस डे वाले दिन Thar 5 door का लॉन्च होगा। और अभी भी मुझे लगता है डेट वही है, लेकिन जिस तरह से स्पाइड तस्वीरें आ रही हैं और अब कैमोफ्लाज हटके कार जो है, जो Thar 5 door है वो कवर्स में नजर आने लगी है, तो ऐसा लग रहा है कि लॉन्च कहीं पहले ना हो जाए या डिटेल्स जो है वो पहले ही आना ना शुरू हो जाए। हालांकि जो अब Thar 5 door है वो बहुत हद तक अब एकदम प्रोडक्शन रेडी है। वहीं दूसरे पॉइंट की बात करते हैं जो कि है इंजन। एक चीज और कंफर्मेशन मिल गई है कि इसमें आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन में मिलेगा जो आपको थ्री एक्सओ में मिलता है। और जो रेयर व्हील ड्राइव वाली थार को अगर आपने 5 डोर को देखा होगा तो एक वीडियो भी बड़ा वायरल हुआ था जिसमें वो स्लिप करते हुए नजर आ रही थी और कीचड़ से नहीं निकल पा रही थी, बहुत लोग डिसअपॉइंट भी हुए थे। तो आपको बता दें कि अगर 1.5 लीटर का रेयर व्हील ड्राइव इंजन मिलेगा तो उसके कुछ लिमिटेशंस है और कुछ डिसएडवांटेज है जो आप उम्मीद करते हो कि Thar 5 door कर सके, वो एक शहरी यूज के लिए आएगी और जिनको माइलेज अच्छा चाहिए होगा ना वो आपको Thar 5 door का शौक भी पूरा करेगी और साथ ही आपको अच्छा माइलेज और एक छोटे इंजन के साथ वो फायदा मिल सकेगा। बाकी आपको वही नॉर्मल जो 2.2 लीटर का इंजन मिलता है, थार वाला नहीं, स्कॉर्पियो एन वाला, वो वाला इंजन मिलेगा जिसमें आपको 170 एचपी की पावर भी मिलेगी, यानी पावरफुल इंजन होगा, फोर बाई फोर के साथ आएगा। तीसरे पॉइंट की बात करते हैं कि वेरिएंट्स, क्योंकि वेरिएंट्स का लोगों को सबसे ज्यादा क्रेज होता है, तो मेनली जो है वो तीन वेरिएंट्स आएंगे। एक बेस वेरिएंट होगा जैसा मैं आपको दिखा रहा हूं कि स्टील रिम्स वाले नजर आ रहे हैं, वो होगा। दूसरा जो वेरिएंट होगा जो इसका सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट भी कह सकते हैं, यानी बीच वाला जो वेरिएंट रहेगा उसमें आपको एलॉय व्हील्स मिलेगी, सिल्वर वाली 5 स्पोक वाली एलॉय व्हील्स मिलेगी। और अच्छी चीज क्या होगी कि यहां से आपको सनरूफ भी ऑफर करना शुरू कर देगी कंपनी, साथ ही रेयर में वाइपर और डिफॉगर भी इस वेरिएंट में आपको मिलेगा। हो सकता है कि डिफॉगर ना मिले लेकिन वाइपर आपको जरूर मिलेगा। और वहीं टॉप वेरिएंट की बात करें तो इसमें स्टाइलिश आपको डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिलेगी, एडास जैसे फीचर्स भी यहां महिंद्रा आपको ऑफर करने वाला है। बाकी लुक और फीचर्स की आगे बात करेंगे, लेकिन अभी जो लेटेस्ट पॉइंट्स कंफर्म हुए हैं मैं सिर्फ उनकी बात कर रहा हूं। डिजाइन, डिजाइन एक बड़ा फैक्टर है, हमेशा से चर्चा में रहा है कि थार जो है वो रैंगलर की कॉपी लगती है या रैंगलर वाला लुक लगता है। लोग आफ्टर मार्केट जाके, करोल बाग जाके उसको मॉडिफाइड और धाकड़ लुक दे देते हैं। अब रूबिकॉन 5 डोर वाला लुक लाने के लिए, लेकिन यहां पे फ्रंट रेयर से तो बात ठीक है, ये ऑटो कार की ये तस्वीर आप देखिए जो स्कूप में उन्होंने रिलीज की है, और डिजाइन से भी काफी समझ में आ रहा है कि जो इसका सी पिलर और डी पिलर के बीच का जो क्वार्टर ग्लास है उसमें जो हाफ कट डिजाइन है मुझे तो अच्छा नहीं लगा यार। दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि ये डिजाइन कैसा लगा, स्पेशली क्योंकि जो पीछे वाला डोर है उसके जो ओपन करने का जो हैंडल है वो आपको सी पिलर पे दिया गया है, जैसे पहले की स्विफ्ट में आता था, तो स्विफ्ट से हटा और वापस थार में ये बीमारी लग गई। तो ऐसा ये डिजाइन उतना अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है। आप लोगों को कैसा लग रहा है ये आप लोग बताओ। हालांकि डिजाइन की अपनी अपनी पसंद है, लेकिन जो रैंगलर वाली और रूबिकॉन वाला जो कॉपी या कह लें जो पूरा लुक मिलता है वहां पे ये साइड प्रोफाइल से थोड़ा सा डिसअपॉइंट कर रही है। इसके अलावा फीचर्स जैसे एडास, मैंने बोला एडास का भी काफी हद तक कंफर्मेशन मिल रहा है, क्योंकि आगे जो रेडार या कैमरा बेस्ड रेडार आपको यहाँ पे ऑफर किया जा सकता है, जैसा कि होंडा की सेंसिंग वाली टेक्नोलॉजी है वो आपको महिंद्रा यहाँ सस्ते में दे सकता है। इसके अलावा कलर्स की बात करें तो कलर्स जो अभी करंट थार में कई पुराने कलर्स को रिप्लेस करके नए कलर्स ऐड किए गए हैं, लेकिन आपको red, grey, black, white, deep forest एक नया कलर ऐड किया गया है, वो भी आपको इसमें ऑफर किया जा सकता है। और रैंगलर में भी ये कलर आता है तो काफी अट्रैक्टिव होने वाला है। ग्रे भी इसका काफी अट्रैक्टिव होगा और साथ ही अभी जो डेजर्ट फ्यूरी कलर आया था वो भी आपको इसमें ऑफर किया जाएगी। तो यानी ये छह कलर तो है ही, लेकिन अच्छी चीज क्या है कि लॉन्च से फाइव डोर में आपको व्हाइट कलर का भी ऑप्शन कंटिन्यू किया जाएगा। और इसके अलावा हो सकता है कि नया प्रोडक्ट लॉन्च हो रहा है तो कोई नया कलर स्कीम भी लॉन्च की कर दी जाए। इसके अलावा जो स्पाइट तस्वीरें आ रही हैं, आप चलिए उनकी बात कर लेते हैं।
साथ ही आपको बता दें कि ये आपको पेट्रोल में, डीजल में, फोर बाई फोर में, फोर बाई टू में, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन सब में ऑफर की जाएगी। और जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट ये होने वाला है कि जो इसकी लॉन्चिंग प्राइस होगी वो मात्र तेरह लाख से लेके साढ़े तेरह लाख के बीच से शुरू होने वाली है फोर बाई टू वाले वेरिएंट से, क्योंकि जो इसका थ्री डोर वाला वर्जन आता है वो सवा ग्यारह लाख का आता है और वहीं स्कॉर्पियो एन जो है वो तेरह लाख साठ हजार से पेट्रोल वाला शुरू होता है। तो यानी लगभग स्कॉर्पियो एन के आसपास ही इसकी प्राइसिंग होने वाली। तो चलिए एक्सटीरियर से पहले शुरू करते हैं। इसमें आपको न्यू एलईडी हेडलैम्प्स मिल रही है, यानी जो बाहर से लोग आफ्टर मार्केट डलवाते थे उसकी अब जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही न्यू फॉग लैम्प्स भी नजर आ रहे हैं, नए बम्पर की हाउसिंग भी फॉग लैम्प के अगल बगल नजर आ रही है। साथ ही जो इसकी ग्रिल है वो भी पूरी तरह से अब नई होने वाली है। बोनट ऑलमोस्ट सेम है। वहीं अगर साइड प्रोफाइल की बात करें तो सबसे पहली चीज जो आप ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि ये थ्री डोर से फाइव डोर हो रही है तो ये स्ट्रेच हो जाएगी और स्कॉर्पियो एन के प्लेटफॉर्म पे है तो जो इसका व्हील बेस है वो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, जिससे कि पीछे वाले पैसेंजर्स को भी अच्छा लेग स्पेस मिलेगा और बड़ा बूट स्पेस मिलेगा। साथ ही सेकंड डोर के हैंडल्स जो हैं वो पिलर पे प्लेस किए गए हैं, जैसे स्विफ्ट में आता है। इसके अलावा साइड में एक चीज़ और ऑब्जर्व करेंगे आप कि आपको जो एलॉय व्हील्स है वो 18 इंच और 19 इंच दोनों के ऑप्शंस दिए जाएंगे। साथ ही जो इसमें फोर व्हील डिस्क ब्रेक भी आपको मिलेगा। इसके अलावा अगर आप ऊपर की तरफ से देखेंगे तो आपको सनरूफ मिलेगी और जो इसकी रूफ होगी वो हार्ड टॉप होगी, यानी जो हार्ड वाला मटेरियल होता था फाइबर वाला वैसा नहीं, प्रॉपर स्टील वाली ही रूफ मिलेगी। अगर आप बैक से देखेंगे तो आपको ऑलमोस्ट सेम लगेगी, बैक से बहुत ज़्यादा अंतर आपको नहीं देखने को मिलेगा, थोड़े से बम्पर और उसकी हाउसिंग में चेंज केवल देखने को मिलेगा। वहीं इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में जब आप डैशबोर्ड को देखेंगे तो जो डैशबोर्ड की डिजाइनिंग है वो ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन ये ज़रूर है कि जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो पहले बड़ा छोटा आता था वो अब बड़ा कर दिया गया है, लगभग मुझे लगता है ऑलमोस्ट दस इंच का होगा। साथ ही इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा एम आई डी वो भी पूरी तरह से डिजिटल आएगा X U V seven double O जैसा। स्टेयरिंग व्हील्स आपको स्कॉर्पियो एन वाली मिलेगी और फाइनल प्रोडक्शन के टाइम हो सकता है कि इसके एयर वेंट्स की डिजाइनिंग थोड़ी सी चेंज की जाए, लेकिन ग्लव बॉक्स जो है वो आपको पहले जैसा छोटा ही मिलेगा। साथ ही डोर में अब आपको जो पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं वो सारे दरवाजों पे मिलेंगे, बॉटल होल्डर भी मिलेगा। सेंटर में भी आप देखेंगे तो आर्मरेस्ट मिलेगा, बॉटल होल्डर आपको मिल रहा है। और एक चीज और है कि अब इसमें आपको लेदर सीट्स भी ऑफर की जाएगी। इसके अलावा पुश बटन स्टार्ट स्टॉप मिलेगा। फ्यूल टैंक भी अब आप अंदर से खोल पाएंगे। थ्री डोर वाली थार की तरह आपको चाबी से ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी फ्यूल टैंक को। पीछे की तरफ आएंगे तो आपको एक बड़ा लेग रूम मिलेगा। इसके अलावा जो सीट्स होंगी वो सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट होंगी। रेयर में आपको एसी वेंट मिलेगा और जो साथ ही सीट होगी उसमें आर्मरेस्ट भी मिलेगा। इसके अलावा अंदर से आपको सनरूफ मिलेगा जो कि पैनोरामिक नहीं होगा, छोटा सनरूफ होगा, लेकिन ये सेंटर में प्लेस होगा, यानी आगे की तरफ नहीं होगा जैसे स्कॉर्पियो एन में होता है, ये थोड़ा सा पीछे वाली सीट के ऊपर की तरफ होगा। इसके अलावा जो पीछे के डोर्स होंगे उसमें जो ग्लास ओपन एरिया है वो थोड़ा सा छोटा होगा, बिल्कुल जैसे जिमनी में आता है। थर्ड रो की बात करें तो इसमें आपको बड़ा बूट स्पेस मिलने वाला है। और एक चीज और अभी तक कंफर्म हुआ है कि फाइव डोर थार जो है वो फाइव सीटिंग ऑप्शन में ही आपको मिलेगी, सेवन सीटर या सिक्स सीटर का कोई ऑप्शन इसमें अभी कंफर्म नहीं हुआ है। इसके अलावा सिक्स एयरबैग्स भी आपको इसमें मिल सकते हैं। पिलर्स पे आपको ए पिलर और बी पिलर पे ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं, जिससे आपको ऑफ रोड में या चढ़ने उतरने में मदद मिलेगी, क्योंकि इसका ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा खासा है। दोस्तों ये है पूरी जानकारी थार 5 डोर को लेके जो अभी तक कंफर्म हो गई, और हो सकता है कि लॉन्च के टाइम महिंद्रा और कुछ इसमें सरप्राइजिंग एलिमेंट आपको देखने को मिले। आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और डिटेल्स आपको जानना है, क्योंकि जब मैं ले ट्रिप पे था अपना ऑल इंडिया ट्रिप के दौरान तो मैंने थार को अंदर से देखा था, बस वहाँ पे जो ड्राइवर था उसने वीडियो बनाने के लिए मना कर दिया था।